Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning student आज हम AHDP second year की minor veterinary surgery के फ़र्स्ट सेमेस्टर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगभग पंद्रह क्वेश्चन लेकर आए हैं। उनके बारे में अपन बात करते हैं। तो सबसे पहले अपना जो पहला प्रश्न आता है, वो क्वेश्चन है अपना, पशु की सुंदरता बढ़ाने के लिए की जाने वाली सर्जरी है। क्वेश्चन नंबर वन है अपना कि पशु की सुंदरता बढ़ाने के लिए की जाने वाली सर्जरी है। ऑप्शन नंबर एक cosmetic surgery, option B major surgery, C में है minor surgery, डी में है प्लास्टिक सर्जरी। क्वेश्चन में पूछा गया था पशु की सुंदरता बढ़ाने के लिए की जाने वाली सर्जरी, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कॉस्मेटिक सर्जरी। मेजर सर्जरी बड़े तथा गंभीर जो ऑपरेशन किए जाते हैं उनको अपन बोलते हैं मेजर सर्जरी, तथा जिसमें जान का जोखिम बना रहता है। minor surgery छोटी सर्जरी होती है जिसमें अपन एब्सेस, बाउंड आदि की जो सर्जरी करते हैं वो किसमें आती है? minor surgery में आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, सींग का खोल उठना किस घाव का उदाहरण है? सींग का खोल उठना किस घाव का उदाहरण है? ऑप्शन नंबर एक avulsion, option B contusion, C lacerated, D bruise. इसमें पूछा गया था सींग का खोल उठना किस घाव का उदाहरण है, तो सींग का खोल उठना ऑप्शन नंबर ए एवुल्जन घाव का उदाहरण है। और एवुल्जन घाव किसे कहते हैं? ऐसा घाव जिसमें त्वचा या ऊतकों की बाहरी परत का पूर्ण रूप से शरीर से अलग हो जाना एवुल्जन घाव कहलाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, त्वचा व ऊतकों की निरंतरता का टूट जाना कहलाता है। त्वचा व ऊतकों की निरंतरता का टूट जाना कहलाता है। ऑप्शन नंबर एक घाव, बी में सिस्ट, सी फ्रैक्चर, डी रसोली। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा अपना घाव। त्वचा व ऊतकों की निरंतरता का टूट जाना घाव कहलाता है। सिस्ट किसे? फ्रैक्चर और रसोली। सिस्ट एक, एक ऐसी कैविटी होती है जिसमें पीले भूरे रंग का द्रव्य भरा होता है, तथा फ्रैक्चर अपन बोलते हैं हड्डियों का टूटना या अस्थियों की निरंतरता में दरार आ जाना क्या कहलाता है? फ्रैक्चर कहलाता है। रसोली को अपन बोलते हैं एब्सेस। शरीर की किसी भी असामान्य कैविटी में पस का भर जाना या मवाद का भर जाना क्या कहलाता है? एब्सेस या रसोली कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा अपना ऑप्शन नंबर ए घाव।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, फादर ऑफ सर्जरी किसे कहा जाता है? फादर ऑफ सर्जरी किसे कहा जाता है? ऑप्शन नंबर एक Mendel, option B Ostwald, C Sushruta और डी चरक। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option C, father of surgery Sushruta को कहा जाता है, जबकि ओस्टवाल्ड को फार्माकोलॉजी का जनक माना जाता है तथा मेंडल को आनुवंशिकी का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, अगला क्वेश्चन है, सेप्सिस किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर एक, पस का निर्माण होना, घाव का निर्माण, रक्त का निर्माण, उपरोक्त सभी। इसमें पूछा गया सेप्सिस की स्थिति कैसी होती है, तो सेप्सिस अपन उसे कहते हैं संक्रमण युक्त अवस्था जिसमें संक्रमण होता है। और अपन मानते हैं जहाँ पे संक्रमण होगा वहाँ पे किसका निर्माण होगा? पस का निर्माण होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पस का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन, वाले हथियार से होने वाला घाव कौन सा होता है? अपना इंसाइज्ड। लेसेटेड ऐसा घाव जिसके किनारे कटे फटे होते हैं उसे लेसेटेड कहते हैं। पेनिट्रेटिंग लंबे नुकीले वस्तु के द्वारा या उपकरण के द्वारा होने वाला घाव पेनिट्रेटिंग कहलाता है। एवरेजन रगड़िया खरोच के कारण जो घाव बनता है उसे अपन क्या कहते हैं? एवरेजन घाव कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा अपना ऑप्शन नंबर एक, इंसाइज्ड बाउंड। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर सात, लंबे नुकीलेदार वस्तु के कारण होने वाले घाव का प्रकार है। ऑप्शन नंबर एक lacerated, option B penetrating, C gunshot, D उपरोक्त सभी। लंबे नुकीलेदार वस्तु के कारण होने वाले घाव को अपन कहते हैं पेनिट्रेटिंग, ऑप्शन नंबर बी। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा पेनिट्रेटिंग। लेसरेटेड अभी बताया था आपको, ऐसा घाव जिसके किनारे कटे फटे होते हैं उसे अपन क्या कहते हैं? लेसरेटेड कहते हैं। गनशॉट बंदूक की गोली से होने वाला घाव क्या कहलाता है? गनशॉट कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, कैटगट किस पशु की आंत से बनाया जाता है? कैटगट किस पशु की आंत से बनाया जाता है? ऑप्शन नंबर एक भेड़, बी कुत्ता, सी बकरी, डी सुअर। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा भेड़। कैटगट भेड़ की आंत की सब म्यूकोसा से बनाया जाता है, या अपन ये कह सकते हैं गाय भैंस की आंत की जो सेरोजल परत है उससे भी कैटगट बनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा भेड़। भेड़ की आंत की सब म्यूकोसा परत से कैटगट बनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसा घाव जिसके किनारे कटे फटे होते हैं। तो अभी बताया था आपको, ऐसा घाव जिसके किनारे कटे फटे होते हैं। ऑप्शन नंबर एक lacerated, B incised, C gunshot, D penetrating. तो ऐसा घाव जिसके किनारे कटे फटे होते हैं उसे अपन लेसरेटेड कहते हैं। Option number A. Next question है अपना, लोकल एनेस्थीसिया के उदाहरण हैं। लोकल एनेस्थीसिया के उदाहरण हैं। ऑप्शन नंबर एक जाइलोकेन, बी लिग्नोकेन, ब्यूटाकेन, उपरोक्त सभी। लोकल एनेस्थीसिया, एनेस्थीसिया को तीन भागों में बांटा गया, लोकल, रीजनल तथा जनरल एनेस्थीसिया। लोकल एनेस्थीसिया में कौन कौन से आते हैं? जाइलोकेन, लिग्नोकेन, ब्यूटाकेन, यानी कि तीनों ही लोकल एनेस्थीसिया हैं। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। अपन ये कह सकते हैं कि लोकल एनेस्थीसिया में लगभग जितने भी जो आते हैं उन सभी के अंत में केन लगा हुआ होता है, तो अपन उनकी पहचान कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, एपिड्यूरल एनेस्थीसिया का उपयोग करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एपिड्यूरल एनेस्थीसिया का उपयोग करते हैं पेल्विक सर्जरी में, पूंछ काटने में, प्रोलैप्स में, उपरोक्त सभी। एपिड्यूरल एनेस्थीसिया का उपयोग पेल्विक सर्जरी में भी किया जाता है, पूंछ काटने में, प्रोलैप्स में। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। विशेष ध्यान देने वाली बात यह है कि एपिड्यूरल एनेस्थीसिया कहाँ लगाया जाता है। तो एपिड्यूरल एनेस्थीसिया अंतिम सैक्रम या अपन लास्ट सैक्रम तथा फर्स्ट कोक्सीजियल वर्टिब्रा के मध्य लगाया जाता है। लास्ट सैक्रम व फर्स्ट कोक्सीजियल वर्टिब्रा के मध्य लगाया जाता है, जिसमें अपन दो प्रतिशत जाइलोकेन या पाँच प्रतिशत लिग्नोकेन का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, कौन सा घाव मक्खियों के कारण होता है? कौन सा घाव मक्खियों के कारण होता है? ऑप्शन नंबर एक मैगट घाव, option B ulcerative, C insect bite, D कोई नहीं। कौन सा घाव मक्खियों के कारण होता है? तो इसका सही आंसर होगा मैगट घाव, option number A. Next question अपना, पशु के शरीर की पूर्ण रूप से संवेदनाओं से लुप्त होने की स्थिति है। पशु के शरीर की पूर्ण रूप से संवेदनाओं से लुप्त होने की स्थिति है या उसे क्या कहते हैं? लोकल निश्चेतन, जनरल निश्चेतन, क्षेत्रीय निश्चेतन, उपरोक्त सभी। जैसा कि अभी बताया गया था आपको कि एनेस्थीसिया को तीन भागों में बांटा गया है, लोकल, रीजनल और जनरल। तो पूर्ण रूप से संवेदनाओं से लुप्त होने की स्थिति को अपन जनरल एनेस्थीसिया कहते हैं या जनरल निश्चेतन कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, आंतरिक अंगों की सिलाई के लिए कौन सा धागा काम में लिया जाता है? आंतरिक अंगों की सिलाई के लिए कौन सा धागा काम में लिया जाता है? ऑप्शन नंबर एक, साधारण catgut, B chromic catgut, C kangaroo tendon, D silicone. तो आंतरिक अंगों की सिलाई के लिए अपन मुख्य रूप से क्रोमिक कैटगट का उपयोग करते हैं। Option number B. Last and final question अपना, मैगट घाव के उपचार में कौन सा तेल काम में लिया जाता है? जो मैगट घाव होता है उसके उपचार में अपन कौन सा तेल काम में लेते हैं? ऑप्शन नंबर एक, तारपीन का तेल, ऑप्शन बी सरसों का तेल, सी तिल्ली का तेल, डी उपरोक्त सभी। तो मैगट घाव में अपन मक्खियों को बाहर निकालने के लिए उसमें टर्पेंटाइन ऑयल का उपयोग करते हैं या तारपीन का तेल काम में लेते हैं। इस प्रकार से अपने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे पंद्रह। इसके अलावा अपन अभी नेक्स्ट वीडियो डालेंगे जिसमें फर्स्ट सेमेस्टर के बीस क्वेश्चन होंगे इंपॉर्टेंट, जो जल्दी आपको मिल जाएंगे। और जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी पाँच तारीख से अपनी ऑनलाइन एग्जामें चल रही हैं, तो उनके लिए आपको विशेष लाभदायक होंगे, तो आप इनका अध्ययन करें। Thank you, धन्यवाद।